नमस्कार दोस्तों, Khabar Chakra KC में आपका पुनः स्वागत है और आज हम उत्तराखंड के ट्रेडिशनल होम के बारे में आपको बता रहे हैं कि किस प्रकार से कई सालों पहले इस प्रकार के घर बनाए जाते थे और कई साल उनको बनाने में लग जाते थे। उनके अंदर जो कलाकारी थी राजमिस्त्री के द्वारा और जो काठकारी के मिस्त्री थे उनके द्वारा उत्कृष्ट कला जो उस पर उकेरी जाती थी उसके बारे में आपको बताएंगे। अभी आप एक घर देख रहे हैं, काफ़ी जीर्ण शीर्ण अवस्था में है और इसका जीर्णोद्धार होगा नहीं होगा ये तो हम बता नहीं सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उत्तराखंड और गढ़वाल की संस्कृति को आगे बढ़ाने के लिए काश्तकारी और राजमिस्त्रियों की इस कला को निखारने के लिए, इसको संजोहित करने के लिए, संरक्षित और संवर्धित करने के लिए
आगे किस प्रकार का प्रयास किया जाता है ये देखना होगा। कुल मिलाकर जो घर आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये घर साठ सत्तर साल पुराना घर है। उस समय इसका अलग ही महत्व था और मनुष्य जो है घर बनाना बहुत बाद में उसने शुरू किया। पहले वैसे ही जंगलों में रहता था, गुफाओं में रहता था, खुले में रहता था, फिर झोपड़ियाँ बनानी शुरू की, झोपड़ियों के बाद घर बनाने शुरू किए, फिर अच्छे घर बनाने शुरू किए, कच्चे घर बनाने शुरू किए। आज सीमेंट का युग है, पूरे सीमेंट का ज़माना है, टाइल्स पत्थरों के घर बन रहे हैं। तो कुल मिलाकर उस समय भी मेहनत काफ़ी होती थी घर को बनाने के लिए। लकड़ी, पत्थर और मिट्टी के ही माध्यम से घर बनाए जाते थे। उन घरों की एक अलग ही विशेषता थी, वो गर्मियों में ठंडे और सर्दियों में गर्म रहते थे। तो कुल मिलाकर के उनका एक जैविकता के साथ उस पर कार्य किया जाता था और उससे काफ़ी फ़ायदा भी मिलता था। तो उन पे आप देख सकते हैं कि आ, किस प्रकार से मेहनती लोग थे। ये बारीक बारीक डिज़ाइन पत्थर पे काट के बना रखे हैं और साथ ही साथ काश्तकारी में आप देख सकते हैं कितनी समांतर दूरी में ये सारी चीज़ें रखी गई हैं। इतना पुराना घर और आज की डेट में ये घर खंडहर हो रहे हैं। कुल मिलाकर के वो कला कहीं ना कहीं समाप्त हो रही है और उसका भी पतन हो रहा है, विलुप्ति की तरफ जा रही है। मिट्टी और पत्थर की चिनाई देख सकते हैं आप, एक कील ठोकना भी इस पे काफ़ी मुश्किल है, इस पे कील नहीं घुसा सकते हैं। और आज बारिश में न जाने कितनी बार बारिश का पानी, मूसलाधार बारिश, पूरे बरसात के कितने मौसम इन खुली दीवारों ने झेल दिए हैं, लेकिन फिर भी अपनी जगह पे खड़ी हैं। और अभी हम नीचे की तरफ हैं जिसको वोबरा वाला साइड बोलते हैं। तो वोबरा वो होता है कि जो ग्राउंड फ्लोर होता है और वोबरे के ऊपर वाला हिस्सा बाउंड कहलाता है। और इसके बाहर से ये छज्जा है और छज्जे के नीचे आप देख सकते हैं किस प्रकार से डिज़ाइन है। यहाँ पे ये घर फिर से आपको एक बार दिखाना चाह रहे हैं। तो आ, कुल मिलाकर के इतनी बेहतरीन कलाकारी आज विलुप्त हो चुकी है। हमारे ये मिस्त्री नहीं मिल पाते हैं आज, क्योंकि लोग सीमेंट, सरिया, रोड़ी, बजरी की तरफ चले गए हैं और उसी प्रकार के घर बनाते हैं जो स्वास्थ्य के लिए अच्छे नहीं हैं, बिल्कुल स्वास्थ्य के लिए अच्छे नहीं हैं। और ये घर बिल्कुल स्वास्थ्यवर्धक थे। लोग यहाँ पे जब रहते थे तो कई चीज़ें थे, गोबर मिट्टी से इसकी घसाई लिपाई करते थे। और ये देखिए, ये दीवार है और दीवार को कितने आकर्षक ढंग से बाहर से लकड़ी का कार्य इस पे किया गया है। कितने अच्छे अच्छे बारीक बारीक डिजाइन इस पे दिए गए हैं। इसका एक एक खंबा आप देखेंगे तो बहुत ही अच्छे ढंग से, बहुत ही डिजाइनदार ढंग से फूल पत्ती न जाने कितनी आकृतियाँ इस पे बना रखी हैं। और जो छोटी मोरी है, जो छोटी खिड़की होती है, उस पर भी डिजाइन बहुत बेहतरीन। साथ ही साथ ही सीढ़ी देखिए, इस सीढ़ी पे भी काफ़ी अच्छे ढंग से उस समय, क्योंकि उस समय सिर्फ ऊपर चढ़ना मकसद होता था, सीढ़ी का काम होता था। और ये बाहर का पूरा छज्जा और जिस पे पूरा घर अटका होता है, जो सतीर होता है, उस सतीर को भी आप देखिए। ये सतीर पूरे घर की रीढ़ की हड्डी है कुल मिलाकर के, पूरे घर को आगे से खड़ा रखता था दीवार के ऊपर से। और ये सामने छोटा दरवाजा, एक गुमटी है और गुमटी को अगली बगली भी कहते हैं। ये खंबे के पीछे आप गुमटी देख रहे हैं, आगे से खंबे का डिजाइन देख रहे हैं, दो कमरे देख रहे हैं। तो कुल मिला के तिबार यानी बरामदे के जो दाहिनी और बाईं तरफ के दो छोटे-छोटे कमरे होते थे उनको गुमटी या अगली बगली बोलते हैं। और जो कमरे होते हैं वो बॉन्ड कहे जाते हैं, जो नीचे ग्राउंड फ्लोर के कमरे होते हैं उसको वबरा कहते हैं। और ये छज्जे के नीचे का पूरा हिस्सा है, बारीक बारीक डिजाइन देखिए आप इस पे कितनी अच्छी ढंग से उकेरी गई है। इस पे काष्ठ कला और जो शिल्प कला है दोनों का अद्भुत नमूना। और उस समय जब तकनीक नहीं थी, मशीनें नहीं थी, कुछ ऐसी चीज़ें नहीं थी, उस समय ये सारी चीज़ें जब बनाई होंगी तो कितनी मेहनत की होगी। तो कुल मिलाकर आज हम आपको हल्का हल्का इसके बारे में दिखा रहे हैं।
आगे हम गढ़वाल के इन पारंपरिक घरों के बारे में पूरे विस्तार के साथ आपको बताएंगे। इन घरों का वैज्ञानिक महत्व बताएंगे, वैज्ञानिक लाभ बताएंगे, आध्यात्मिक महत्व बताएंगे, आध्यात्मिक लाभ बताएंगे और कौन-कौन लोग आज की डेट पे इन घरों का संरक्षण संवर्धन कर रहे हैं, किन लोगों के द्वारा पुनः इन घरों को बनाने का प्रयास किया जा रहा है, इन पारंपरिक घरों के बनने के पीछे का इतिहास क्या है, कब से ये बनने प्रारंभ हुए, किन लोगों के द्वारा ये बनाए जाते थे, इनकी मजदूरी क्या होती थी, इतनी दूर से ढोलान करके सामान को कैसे पहुंचाया जाता था, इन घरों के अंदर कौन-कौन सी वस्तुओं को रखा जाता था, उन वस्तुओं का क्या-क्या नाम होता था, उन वस्तुओं को किस-किस काम के लिए प्रयोग में लाया जाता था, ये सारी जानकारी हम आपको अपनी अगली वीडियो में देंगे और वादा करते हैं कि उस वीडियो में हम महत्वपूर्ण जानकारियाँ रखेंगे। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार, धन्यवाद।